नमास्कार साथियों हर्याना गुरुप D से सम्मंदित जितने भी कंडेट हैं साथियों आप सभी की ओफिसल अंसर की HSC के द्वारा जारी कर दी गई थी आप इसकी आपे जो काटोफ हैं ये किस प्रकार से रहेगी कितने नमबर वाले कंडेट का DV के लिए कॉल आएगी और आ लाइड में ये आपकी क्टेगरी दी गई है इसके बाद DV 21 एवनिंग फाइनल सेलेक्शन सबसे पहले जर्नल से सम्मंदित जो कंडेट है जिनका एकजाम 21 मोर्निंग को हुआ था साथियों आपके आप जो DV के लिए कोल है उन्हें तर नमबर अगर आपके बन रहे हैं तो दिवे के लिए कॉल आना कनफरम है, आपका जो final selection है, ये एक 11 नमबर पर होने की संभाव न रहेगी, इसके बाद 21 इवनिंग का जिनका एक जामवा, आपका डिवे 67 और final selection 99 नमबर, इसके बाद 22 morning, डिवे आपके आने की संभाव न रहेगी, 67 नमबर, final selection 68 नमबर, इसके आउट ओफ में सात्यों पलस माइनस आप दो कर सकते हैं यानि एक या दो नमबर कम भी हो सकते हैं और एक या दो नमबर ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन संभावना यही रहने वाली है और यह सात्यों जो कट ओफ रहेगी आपके आउट ओफ हैंडर जो आपके पांस नमबर है उनको सामिल करके रहेगी ठीक है BCA की 21 मौर्निंग की DV 66 Final 68 21 इवनिंग DV 64 Final 66 22 मौर्निंग 64 DV 65 Final 22 इवनिंग 65 DV Final 68 BCB 67 और 69 21 मौर्निंग में 21 इवनिंग में 66 से 68 25 मौर्निंग में 66 68 25 इवनिंग में 68 70 SC की 21 मौर्निंग 63 65 21 इवनिंग में 61 63 22 मौर्निंग 60 62 और 22 इवनिंग 63 65 EWS की रहेगी 68 70 21 मौर्निंग 21 इवनिंग में 66 68 22 मौर्निंग में 65 66 और 22 इवनिंग में 68 70 तो सात्यों आपके आपे जो आउट ओफ हैंडड है DV और Final Cut-Off कुछ इस प्रकार से रहने की संभावना रहेगी तो आपका यहाँ पर कितना स्कोर बन रहा है आप में कमेंट बोक्स में बता सकते हैं तो आप सभी को आगामी सभी परिक्रियाओ के लिए Best of luck